हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करूंगा सब एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि YouTube के जो सब्सक्राइबर है वो हमें हिडन कैसे करने हैं, यानी कि जो हम जब चैनल हमारा ओपन करते हैं या फिर कोई भी व्यक्ति हमारे चैनल को ओपन करता है तो वहाँ पर एक सब्सक्राइबर का नंबर दिखाई देता है जिसमें 20, 50 लाख, 2 लाख जितने भी सब्सक्राइबर है वो सभी लोगों के लिए पब्लिश रहते हैं। तो जो नए यूट्यूबर होते हैं उनका ग्रोथ थोड़ी स्लो होती है या फिर जो भी व्यक्ति उनकी वीडियो देखने के लिए आता है तो वो देखो चेक करता है कि इसके सब्सक्राइबर कम है तो वो आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाता। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपना जो YouTube चैनल है उसके सब्सक्राइबर को हाइड कर देना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे, यही जानेंगे कि अपने जो चैनल के सब्सक्राइबर है उनको छुपाए कैसे, उनको हाइड कैसे करें ताकि उन सब्सक्राइबर को कोई भी ना देख पाए। तो दोस्तों इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। उससे पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि इस तरह की यूट्यूब टिप्स, अनबॉक्सिंग जो भी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम आपको मोबाइल फ़ोन पर करके दिखा रहे हैं कि यूट्यूब सब्सक्राइबर कैसे हाइड किए जाते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा। एप्लीकेशन के अंदर दोस्तों ये काम मुश्किल है, आप क्रोम ब्राउज़र में ईजिली से कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले YouTube ओपन करना होगा, youtube.com आपको ऊपर टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद आपको डेस्कटॉप साइट ऊपर जो थ्री डॉट आते हैं YouTube के बगल में ऊपर जो थ्री डॉट है इसमें आपको डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना है। डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करने के बाद अब आपको ऊपर राइट साइड में अपना लोगो दिखाई देगा, जो भी आपका YouTube का लोगो है इस पर आपको क्लिक करना होगा और आपको क्रिएटर स्टूडियो के अंदर एंटर होना है। तो चलिए हम क्रिएटर स्टूडियो के यूट्यूब स्टूडियो के अंदर हम एंटर हो जाते हैं। अब दोस्तों आपको लेफ्ट साइड में ऊपर थ्री डॉट दिखाई देंगे, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे नीचे नीचे आपको जाना होगा। तो यहाँ पर देखो आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, ये वाला। तो आपको दोस्तों सेटिंग के ऑप्शन पर टिक करना होगा। सेटिंग के ऑप्शन पर जब आप टिक करोगे तो आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको जर्नल, चैनल, अपलोड डिफॉल्ट, इसमें से दोस्तों आपको सेकंड नंबर पर ऑप्शन दिखाई देगा चैनल वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ और नई चीज़ें ओपन होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको बेसिक इन्फो लिखा हुआ दिखाई देगा। दूसरे नंबर पर एडवांस सेटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। अब आपको एडवांस सेटिंग के ऑप्शन पर टिक करना है और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते जाना है। तो नीचे आपको देखो एक ऑप्शन दिखाई देगा सब्सक्राइब काउंट का। तो यहाँ पर देखो ये टिक ऑलरेडी हुआ है, तो टिक का मतलब ये होता है कि आपके सब्सक्राइबर पब्लिश्ड है, हर कोई आपके सब्सक्राइबर को देख पाता है। आपको इस वाले टिक वाले ऑप्शन को अनटिक कर देना है। तो जैसे ही आप अनटिक करते हो तो आपके देखो कोई भी जो भी व्यक्ति आपकी वीडियो देखेगा उसको सब्सक्राइबर के बारे में पता नहीं पता नहीं लगेगा कि आपके कितने सब्सक्राइबर है। टिक हटाने के बाद आपको इस सेव वाले ऑप्शन पर टिक क्लिक भी जरूर करना है दोस्तों, तभी आपका जो यूट्यूब की जो सेटिंग है वो सेव हो पाएगी।
अब आपको अपने जो चैनल है उसके अंदर एंटर होना है। चलिए मैं एप्लीकेशन के अंदर ओपन करके देखता हूँ। तो एप्लीकेशन के अंदर ओपन करने के बाद मैं अपना चैनल ओपन करता हूं। तो दोस्तों देखो, चैनल ओपन करने के बाद मैं अपने चैनल के होम पेज पर जाता हूं। तो देखो अब आपको यहां पर कोई भी ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है कि हमारे कितने सब्सक्राइबर हैं और कितने सब्सक्राइबर नहीं हैं। तो इससे देखो आपको एक हेल्प भी मिलेगी कि आपके नए लोग जब वीडियो देखने के लिए आएंगे तो आपको कम सब्सक्राइबर को देख के कई बार व्यक्ति सामने वाला सब्सक्राइब नहीं कर पाता। तो अब देखो चांसेस आपके बढ़ जाएंगे कि सब्सक्राइबर आपके अब बढ़ने लग जाए। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और अपनी सभी संबंधित रिश्तेदार फ्रेंड्स को इस वीडियो को शेयर करना ना भूले। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय भारत।